देख करके बताइए बराबर। हमारे साथ इस समय हैं सोमैया कॉलेज की एक प्रोफेसर और उनके दो भूतपूर्व छात्र। आइए हम इनसे जानते हैं कि इनका आज का अनुभव यहाँ का कार्यक्रम का कैसा रहा और आज ये क्या कर रहे हैं, अपने जीवन में किस तरह से आगे बढ़े हैं। सोमैया कॉलेज की शिक्षा, यहाँ की व्यवस्था, यहाँ के नियम कानून या तमाम तरह की जो यहाँ पर उन्होंने जो ट्रेनिंग हासिल की, उसका क्या इनके जीवन में क्या असर पड़ा है। मैडम, एटी न्यूज़ में आपका हार्दिक स्वागत है। सबसे पहले ये बताइए कि आप यहाँ की पूर्व छात्रा रह चुकी हैं, भविष्य में आपने बहुत कुछ अर्जित किया है, करेंगी, इस समय आप क्या कर रही हैं और यहाँ आकर के आपको कैसा महसूस हुआ?
अ, इस समय मैं बॉम्बे स्कॉटिश स्कूल में अ, काम कर रही हूँ। मैं head of the department economics की हूँ और इकोनॉमिक्स और इंग्लिश मेरा मेन स्ट्रीम है। और मैं जब सोमैया में मैं जब जॉइन की थी अ, उसके पहले मैं एक कंपनी में काम करती थी। सो कॉर्पोरेट छोड़ के मैंने टीचिंग प्रोफेशन चुना। तो मुझे कुछ पता ही नहीं था कि कैसे क्या होता है, but because of this college मैंने बहुत कुछ सीखा है। यहाँ के प्रोफेसर्स आपको फैमिली की तरह ही रखते हैं और आपको बहुत अच्छा एक्सपोजर देते हैं। और द बेस्ट थिंग is हमने यहाँ पे हर तरह के स्कूल में पढ़ाना सिखाया। जैसे हमें बीएमसी स्कूल में भी हमने पढ़ाया है, हमने आईसीसी स्कूल्स में पढ़ाया है, एसएससी आपके इंटरनेशनल स्कूल्स, हर जगह पढ़ाया है। तो हमको पता है कि कौन से स्कूल में कैसे अ, क्या करिकुलम उन लोग पढ़ाते हैं और हमसे क्या उन लोग उम्मीद कर रखते हैं। और अ, हर पढ़ाने की विधि में भी कैसे आप इनोवेशन ला सकते हैं, ये हमारे प्रोफेसर्स हमेशा चाहते थे कि हम वो सीखें। और आपको ये एक्सपोजर काफ़ी देते हैं। आपको stage presence, classroom training, different different classroom setup में कैसे क्या करना है, इनोवेटिव वे से कैसे पढ़ाना है। तो काफ़ी कुछ मैंने यहाँ सीखा और जिस जिसके बलबूते पे मैं आज जो हूँ वो हूँ।
अलग अलग स्कूलों में, अलग अलग कॉलेज में जब आपने पढ़ाया, उसमें कुछ बीएमसी के या प्राइवेट स्कूल या दूसरे तरह के जो भी स्कूल रहे हैं, वहाँ पर बच्चों के साथ आपका अनुभव कैसा रहा? अलग अलग स्कूलों में जैसे जैसे आप आगे आगे बढ़ते गए तो कैसा बच्चों का एक्सपीरियंस, उनके साथ इंटरेक्शन कैसा रहा?
हाँ, ये अ, हम हमारी ये सोच है कि अलग-अलग स्कूल है तो बच्चे अलग-अलग होंगे, पर वैसे नहीं होता है। बच्चे बच्चे होते हैं और हर जगह वो आपको अपना लेते हैं। अगर आप अच्छी शिक्षिका हैं तो बच्चे आपको बेहद प्यार करेंगे। तो प्यार से अगर आप पढ़ाओ तो हर कोई सुनता है। तो मुझे कोई तकलीफ़ नहीं हुई, वो बीएमसी स्कूल, एसएससी बोर्ड हो या वो आईसीसी हो या वो इंटरनेशनल बोर्ड हो, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है अगर आप बच्चों को समझ सकते हो। तो एक शिक्षक या शिक्षिका को पहले बच्चों बच्चों से वो कांटेक्ट अच्छा कम्युनिकेट करना आना चाहिए, अच्छा कनेक्ट बनाना चाहिए और वो हमें इस कॉलेज में हमने अच्छे से सीखा है।
अक्सर देखा गया है कि लोग बोलते हैं ना कि कॉलेज में बच्चे जो है बिगड़े हुए बच्चे आते हैं, बिगड़ैल बच्चे रहते हैं, तो ऐसे बच्चों से आपका आपका कभी सामना हुआ क्या?
अ, हाँ, बहुत बार हुआ है। हर बैच में एक आध बच्चे ऐसे होते ही हैं और वो बच्चे ना हो तो क्लास में मज़ा भी नहीं आता है। आपको वैसे बच्चे चाहिए और मुझे लगता है आगे जाके वो बच्चे बहुत बदल जाते हैं और मैंने देखा है कुछ एक्स स्टूडेंट्स को जो वापस आते हैं तो पहचान में नहीं आते हैं और वो मुझे नहीं लगता कि वो वही बच्चा था जो क्लास में बहुत शोर मचाता था या जो भी बदमाशियाँ वो करता था। तो उनको हैंडल करने का तरीका भी अलग होता है, सब चीज़ के लिए एक दवाई तो होती नहीं है। तो बच्चों से प्यार से आप बात करें, उनको समझें अ, तो वो आपकी बात सुनेंगे। तो डाँट-डपट से कुछ नहीं होता है, तो आपको उनको पहले उनसे बात करना है। आजकल बातचीत से ही सब मसला अ, का अ, समाधान होता है।
धन्यवाद। यादव जी, आपका अनुभव कैसा रहा? इस समय आप क्या कर रहे हैं? आप सोमैया के भूतपूर्व छात्र रह चुके हैं, तो कैसा लगता है यहाँ पर आकर के जब आप आते हैं, आपको कुछ पुराने प्रोफेसर मिलते होंगे, कुछ आपके पुराने साथी मिलते होंगे, तो कैसा लगता है उनसे इंटरेक्शन करके?
सर, अगर ये बात कहा जाए कि आज क्या कर रहा हूँ, यानी लाइफ में जो कुछ भी 2009-10 के बाद किया वो वो सोमैया इंस्टीट्यूट की देन है कि इसी के माध्यम से जो सीखा, यहाँ के गुरुजनों ने जो ज्ञान दिया। हमारे सामने हमारी मैम है उषा जी, ये चीफ गेस्ट बन के हमारे इंस्टीट्यूट में जो है दीवा में आई थी और प्रिंसिपल जो है वसुंधरा पद्मनाभन जी भी जो है वहाँ पे चीफ गेस्ट बन के आ चुकी हैं। तो शिक्षा लेके शिक्षा के क्षेत्र में उस ज्ञान को फैलाया और आज जो है एक एनजीओ चला रहा हूँ जो माया फाउंडेशन, उसका संस्थापक सदस्य और राष्ट्रीय जो है सचिव हूँ और जनहित के कार्य में लगा हूँ।
आप एक तरह से कहा जाए तो पॉलिटिक्स से भी जुड़े हुए हैं, तो आपकी ये जो शिक्षा है पॉलिटिक्स में कितनी कारगर साबित हो रही है? बहुत तरह तरह के लोग मिलते होंगे, उनके साथ सामंजस्य बनाना भी आपको पड़ता होगा, तो कैसा लगता है कि ये आगे चल कर के आपका क्या उद्देश्य क्या है?
सर, एक यही बात सत्य है कि व्यक्ति राजनीति करता है और कहता है कि मेरे साथ राजनीति मत करो, करने वाला व्यक्ति। और यदि शिक्षित लोग राजनीति में नहीं आएँगे तो फिर देश किसके हाथों में जाएगा? हम आप जैसे लोग नहीं आ पाएँगे तो फिर सही और गलत का निर्धारण कौन कर पाएगा? डॉक्टर मनमोहन जैसे व्यक्ति हमारे देश के प्रधानमंत्री की कुर्सी पे सुशोभित हुए। आज योगी मशहूर जो है प्रधानमंत्री मोदी जी जो एक हिंदुस्तान को वर्ल्ड में पहचान दिलाए, तो हो सकता है हर किसी का विषय वस्तु अलग रहा हो, उनका कल्चर अलग रहा हो। पहले जो है स्वतंत्रता संग्राम सेनानी जो है आते थे सत्ता में, आज जो संघ से संबंधित है वो लोग आते हैं। तो इस समय समय पे बदलता रहता है परिवेश, लेकिन शिक्षित व्यक्तियों की प्रबल आवश्यकता है। ठीक उसी प्रकार जैसे एक बेईमान व्यक्ति चाहता है कि मेरा मुनीब जो है ईमानदार और पढ़ा लिखा हो, तो उसी तरह से देश को चलाने के लिए एजुकेटेड पर्सन का होना बहुत ही महत्वपूर्ण है। नहीं तो एजुकेशन पे पॉलिसी कौन बनाएगा? फिर देश को डेवलप कौन करेगा? अदर कंट्री के साथ संप्रेषण कौन करेगा? महात्मा गांधी जी ने ऐसे ही फैसला नहीं लिया था कि हमको जवाहरलाल नेहरू या सरदार पटेल में से किसको चुनना है। जबकि मेजॉरिटी जो थी वो पटेल जी के साथ में थी और गांधी जी को ये बात पता थी कि इनकी उम्र कम है, हिंदुस्तान में पॉपुलर है, but Pandit Jawaharlal Nehru world level के पर्सन है और हमें आज़ादी के बाद विश्व के साथ जो है संवाद स्थापित करना पड़ेगा, उसमें जवाहरलाल।